Reliance Spinning Mills रा सर्वत्तम सिमेंडे बुक बिल्डिंग मेथाड बड़ा IPO निसकाशन गलाई 7 मा आउविदन दीश अगेगो छा अब केग दिन में 7 ले IPO निसकाशन का अनमती दिना साथ इतो ही कमपन ले बुक बिल्डिंग मेथाड बड़ा IPO निसकाशन गरने चन आज यो बुक बिल्डिंग मेथाड बने को खी हो? Reliance Spinning Mills ले जम्मा पॉब्लिक इसको 40 प्रति चत सेर् क्वालिफाइड इंस्टिउट्यूचन इंबेस्टर हरू गलाई इनिसेल प्राइस रेंज 6.8.9.12 प्रति कित्ता मा IPO निकालने प्रस्ताब राखेगो छा संग यो क्वालिफाइड इंस्टिउट्यूचन इंबेस्टर हरू को हुन? प्राइस रेंज भने को की हो? रा बुक बिल्डिंग मा जेनल पॉब्लिक ले सेर कसरी रा कती मा खिर्ण पाउने? इस संपुन आ जानकार्य रे यो टे वी वीडियो में ले रायकाचु तेसे ले अन्ते सम्मा अवस्चे हैनु अला रामरोल आगे मा चैनल ले लाइक, कमेंट रा सब्स्क्राइब कोनी गर्नु अला सो लेट्स स्टार्ट विथ एन इग्जाम्पल तपे अरलाइ अक्षन को बारे मात थाई अला जस्मा एवटा बस्तुकों एवटा मिनिमाम प्राइच बड़ बोली लगाईंच रा जस्ले सब अन्ता बड़ी को बोली लगाऊंच उसले त्यो अक्षन जीच्छ रा पैसा तीरे रा सबै समान लिये रा जान्च बुक बिल्डिंग पनी तेस्तेवरा कंसेप्ट हुँ तरह इसमा गेम को रूल्स मात्रे केई फरक्षा डिटेल मा बुजनकलाई शुरुआत गरू शुरुबाटे कुनेग पनी कमपले आईपयो इसु गर्दा इद दुई कुरा अरुपा आउसेक्ता परच पइलो आइपयो निर्धारन करने प्रक्रिया रो दोसरो आईपयो को मुल्य निढदारन करने बीधि वा तरीके रो विष्व वरे आईपयो को मुल्य निर्धारन गरने बीधि मिण दुई ओडाचन पहिलो fixed price method रो दोस्रो book building method fixed price method ते यहां हरू सब इले थाएछ हाल समा जत्ती पनी company ले आईपी निस्काशन गरे चाहे तियो face value 100 मा होस या premium 100 को price मा इस सब इला fixed price method बाटे आईपी निस्काशन गरे को मानींच shortcut मा दुबे मेथड को main main features हर को कुरा गरता पहिलो fixed price method मा आईपी को price पहिले fixed हुँच जस्ते face value में चाहा बने 100 भाई आलियो premium मा चाहा बने 300, 400, गोराई सीमेन को जस्ते 4, 35 मा बहेगो थियो तर book building method मा बने शुरू में price fix गरे को हुँद दैना action जस्ते bidding को life price range मात्र तोकिये को हुँच दोस्तो fixed price method मा आईपी को single price हुँच जस्ते 100, 200, 300 तर book building method मा price range अफर गरेंच जस्ते reliance spending में इनिस्ट्र प्राइस रेंज 6-6-9-12 मा qualified investor को लाई share अफर गरेंच तेश्तो fixed price method मा सबे investor को लाई single phase में आईपी को गरेंच बने book building method मा qualified investor और general public investor गरेंच तुयोटा मा बर्गिवरन गरेंच नेपाल को नियमन्सार first phase मा आईपी को 40 प्रतिशत सेर पहिला qualified investor लाउफर गरेंच और second phase मा पाकी 60 प्रतिशत सेर जेनरल public लाउफर गरेंच चौथो मा fixed price method को IPO को price शुरु में सबे investor अलाई थाउँच बने book building method मा initial price range मात्र थाउँच IPO price बने bidding process स्वाकी पची मात्र निर्धान गरिंच जस्लाई cut-off price बनी बनी बनीच अईले सम्मों को basic कुरा हेर्दा यो book building method बिल्कुले फरक method रहिचे बनने कुरा तथा 25 बयोला यो book building method बिश्चो बरी एकदमे प्रचलित र बरी प्रेग मा आयका method बनी हो अब माता बल्या book building method बाटा IPA मुले कसरी निर्धारन गरिंच रा येसको प्रकिरिया रुखेके चन बनने कुरा पहिले गर्चु रा तेस बच्चो अबराल मा book building बाटा हामी सब बल्या कसरी फाइदान असक्ष तेसको बारी मा भन्नेचु तेसेले वीडियोला अन्ते सम्मा अउसे अन्वाला book building method को first stage को प्रकिया बनेको सबय वन्दा पहिले कमपणले IPA लेऊना इचार टम सरु मिट गर्ने परने उन्च पहिलो कमपणले पच्छीलो तिन बर्षामा हरेक बर्षा नाथा कमायक हुनु परने दोस्रो कमपणले साधरन सबा बाट बुक building मार्पत IPA निस्कासन करना स्विकीती लीनु परने तेस्रो प्रती शेर net worth प्रती शेर paid of capital को कम्तीमा डेड़ गुडा हुनु परने और थात प्रती शेर अंकित मुले शुरू 100 चा बने प्रती कीता net worth कम्तीमा एक से 50 हुनु परने र चौथो कमपणी को credit rating average वा above average हुनु परने और थात minimum triple P हुनु परने हुनु छ यानि जुन कमपणीयों लिए चारोटे टम्स अरु मिट गरना सक्दाइना त्यस्ता कमपणीयों ला IPO निस्कासन गरना चाहेमा अईले चली रहेके fix price method बाटे निस्कासन गरनु पन्ने हुन्छ यानि कमपणीयों फर्स्ट स्टेज को प्रक्रियारु पुरा गरना सफल वाये बने चाहे अवा सेकेंड स्टेज को प्रक्रियारु येस प्रकार चाहे सबई वन्दा पईले कमपणीयों येवड़ा issue manager अपवाइंट गर्णु पन्ने हुन्छ issue manager बने को NIBL Capital, Sunrise Capital हरु जस्ते आजोको दिनमा करीब ती सोटा कमपणीयों अरु छन जसले हामी investment banker बनी बन्छ तेश पची सो investment manager ले कती किता शे निस्कासन गरने रा कती मुल्य में निस्कासन गरने येवड़ा tentative price range निधारन गरी येवड़ा बियोरन पत्र तयार गर्छ तेश पची यो बियोरन पत्र सबई qualified investor हरला पठाएंच रा के दिन पची येवड़ा investor भेला बोलाएंच इसु manager ले ये investor भेला द्वारा सबय qualified investor रोड़बात कती किता शेयर कती मुल्य मा लिने हो बने रेवटा आशाय पत्र लेटर आफ इंटेर लिन्च जस्ट लाइक qualified investor ले दियेको commitment letter बनी बनना सक्छो निये मन्चार इस्तो commitment letter कम्ती मा 10 जाना qualified investor शांगा लिने ही परने हुँँछ ये qualified institution investor अरू कोको हुनता बन्दा पहिलो listed companies दोस्रो mutual fund manager, तेस्रो merchant banker, चौथो approved retirement fund जस्ते संचेको शरू पाचो मा सेकृरिटी ट्रेडर शाहरू रा छाइठो मा शेयर किन्बेज को उदेश्यको सार्थ दर्ता बयको कम्पनी अरू जसको net worth कम्ती मा 10 करोड को शांग इन्हे अला qualified investor बनींच, इन्हे अरू नर्मल ये high net worth बयका ब्यक्ति अरू हुँँछ इस पची issue manager ले सो letter of intent को अधार मा येवडा best price निर्धारन गर्छाू book building को guideline अंसार, best price को 20% तॉल रा 20% माथी को range भीत्र रहे रा मात्रे IPO को लाए आयुटन बर्ना शकिन्छाू जसला आमी price range पनी बन्छू तल लोवा minimum price लाए floor price परिंछा बने माथी लोवा maximum price लाए cap price परिंछाू रा अंते मां same auction मां गर्या जसते qualified investor अरले आफनो मुल्यांकन को अधार मां कथी कित्ता शेर कथी दर भाह मां लीना चाहे को 7 को नियम अंसार सब इले electronic bidding गर्ने चाू फाइनल्ली bidding close भाइसे को पाची bidding price को आधार मा cut-off price डिसाइड वुन्छाू रा जुन जुन क्वालिफाइड इंबेस्टोर ले cut-off price वात्योंदा माचिको price पर बीड गर्शन उनियर लाए cut-off price में share allotment गरिंछाू येसले वड़ा एक्जाम्पल बाड़ा बुजनक लाई ये टेवल में हेरो मैं इसको लाई Reliance Spinning Mills के एक्जाम्पल ली देचू येस कमपणी ले best price 660 मा book building method बाटा IPO निकालने प्रस्ताव राखेगोचाू मानो येधी येही price ने final बाए बनी येसको अधार मा 20% up र 20% down गर्दा price range 680 देखी 912 नाउँछ येसको अर्थ येसको cap price 912 र फ्लोर price 680 नच येसले जम्मा 770,646 किता शेर qualified investor अरुक लाइ discussion गर देचाू मानो इस साथ ओटा A, B, C, D, E, R, F qualified investor बीडिंग गरेका छन जस्वा A ले 2 लाख किता शेर रू 900 में बीडिंग गर्यो B ले 5 लाख किता रू 800 में बीडिंग गर्यो तेसे गरी C ले 2 लाख किता रू 800 में बीडिंग गर्यो और नेक्स्ट एक लाख किता डीले 750 में बीडिंग गर्यो र इरा याफ ले 50,000 किता 650 में बीडिंग गर्यो रहेचाू अब ये टेबल में एरदा C सम्मा आउंदाउंदे टोटल 7 लाख शेर बीडिंग भई शक्यो बागी रहेगा 7,640 शेर अब डीले बीडिंग करदा शक्यो अब यहां में बुझनू परने कुरा चाई जुन बेला निस्काशन गर्योंगा शेर सब शक्यो इक्जाक्ली येसे को कोरस्पेंडिंग प्राइस और थात हम्रो केशमा रू साथ से 50 लाई कॉट अफ प्राइस बने क्या आईपीओ को फाइनल इसू प्राइस हो जसले यो कॉट अफ प्राइस वाथ त्योंदा माथीगो प्राइस मान बीडिंग गरेको शा उन्हेरले शेर 9 से में भरेगो पने साथ से 50 में पाउने भाई रो जसले कॉट अफ प्राइस बन्ता कम प्राइस मान बीडिंग गरेगो शा उन्हेरू डिस्क्वालिफाइड उने भाई अर्थात हाम्रो केस मां इन्बेस्टर इर यफ इस आउट अफ गेम उन्हेरले कुणे पनी शेर पाउने भाई न ABC ले एप्लाइ गरेको सबय शेरोरो साथ से 50 में पाउने भाई सेकेंड फेज मां जेनरल पब्लिक लाइपन गरींचा निया मन्चार जेनरल पब्लिक लाइप कट ओफ प्राइस को 10 प्रतिशत डिस्काउंट मां IPO इश्यू गरने पने हुँँचा यानि हमरे एक्जाम्पल मां कट ओफ प्राइस साथ से 50 आयो एशको 10 प्रतिशत डिस्काउंट पची जेनरल पब्लिक लाइपन मुल्ले 65 पचत्तर उना हुँचा तर जेनरल पब्लिक लाइपन भर्दा चाई कम दिमां 50 किता शेयर कलाई आयो देन दिनु परने हुँचा अब अंतिम मां कुरा गरो हर एक सिक्या को दुई पाटा बने जस्ति बुक बिल्डिंग बाटा IPO निकालता एशका के फाइदा बेफाइदा अरुप निछ पहिले एशको फाइदा अरुप आटे कुरा गर्दा बुक बिल्डिंग मेतर मां शुरू में IPO प्राइस फिक्स न गरी क्वालिफाइड इंबेस्टर को डिमांड अंसार प्राइसिंग फिक्स गरींच येसले गरता कमपनियरले शेयर को उचित मुले पाउने संभावना बढ़चा येसले डिमांड अन सप्लाइ लागो उने हुदा येसले शेयरको अप्टिमाल प्राइस पता लगाउना मदल गर्चा येसले जेनरल पॉब्लिक लाई पनी शेयरको 100 मुले के रईचा बने कुरा था पाउना पनी सजीले उन्छ तेसरो येसले शेयर अंडर प्राइसिंग वा अबर प्राइसिंग उने रिक्स कम गर्चा जेसले कमपोनी को रेपुटेशन रा प्रोफिटाइबिलिटी को रिक्स पनी कम गर्चा रा अरू पनी थुप्रे कमपोनी और बुक बिल्डिंग बाटा आईप्यो लाउना आकरसित उने सक्षा अब इसको बेफाइधार को कुरा गर्था पहिलो बुक बिल्डिंग मेथ़ड को प्रोसेस एकदमे लेंदी उने भाय कले इस्व मैनेजर को चार्जेश पनी बरी लागने उन्छ दोसरो कुने एक इन्बेस्टर को पाउंच अरू इन्बेस्टर बन्दा बरी उना सक्षा एथी तेसो बायमा इन्फोर्मेशन एसिमेट्री अर्थात जानकारी असामानता सिर्जान आउनकाई IPO बिवेद पुर्णा हुने सम्भावना हुना सक्षा समग्रमा एर्दा एउटा IPO निस्काशन गरना खोजेको कमपने मार्केट को धिमान अंसार को मुल्ये पाउना सक्ने क्वालिफाइड इन्बेस्टर ले आफुले खोजेको वा आफुले गरेको मुल्यांकन का अधारमा कमपनी को शियर किन्ना पाउने रा कमपनी को फेर वालू किये रही चा भन्ने को पाब्लिक लेनी था पाउने रा ते समग्रमा बुक बिल्डिंग मेथड एकदमे स्वागत योग्य कंचेप्प भन्ना सक्षों ते सहीले ओला यो विश्ववरी एकदमे प्रचलित विद्य गुरुप मा परियो गरीन छौ। आजग वीडियो बाटा हामीले बुक बिल्डिंग मेथड बनीको की हो तपयारलाई एकदमे छरलंग भयोला बने विश्वास लिएको छुु। ये कंचेप्ट्स सबयले जाननारा बुझने एकदमी जरुरी भयकोले सबयले सबयले सक्दो शेयर गरनु वला। हामी अरुपनी एसता वीडियो दो थुप्रेलिये राउंदेछू। एदी तक पलाया कुणे पनी बिशेश टॉपिक माय वीडियो हेना मन्चा वने। तो पिनी तला कमेंट गरा है मिला सुझाब दीन होला। रा एसता हरेक वीडियो दो छुटाउना चान वन्डा बने चानल ला अईलेने सब्सक्राइब वन्डा। आज अगर वीडियो प्रेम पुरो घेरी दिनी बायक माय देरे देरे धन्ने बाद। See you on the next वीडियो।